किसान भाइयों, सादर नमस्कार। स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Agri Sharad में। किसान भाइयों, जानकारी आज हम देंगे आलू की खेती के विषय में। इससे पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पिछली वीडियो में हमने इंटरक्रॉपिंग के बारे में जानकारी दी थी या देने की कोशिश की थी, और आज हम देखेंगे यहाँ भी इंटरक्रॉपिंग का ही विषय है। और वहाँ पे अभी आ, मटर की फसल था, मटर था और पालक, धनिया ये सब थी। यहाँ पे आलू और लौकी का है। तो किसान भाइयों, हमारे साथ एक बहुत ही प्रगतिशील किसान मौजूद हैं। आइए हम इनका परिचय जानते हैं और इनसे हम जानकारी लेते हैं कि ये अब खेती किस हिसाब से, किस तौर तरीके से करते हैं कि आ, कम लागत में अधिक उत्पादन लेते हैं। ये क्या है, लागत कम लगाने का मतलब पूर्णतया जो है केमिकल पे डिपेंड नहीं रहते हैं, कुछ जैविक चीज़ें भी डालते हैं। गोबर की खाद है, ट्राइकोडर्मा है, वर्मी कंपोस्ट है, सब डालते रहते हैं। कुछ ब्लॉक से मिल जाता है या ये खुद वर्मी कंपोस्ट बनाते हैं। अभी हम यहाँ से चल के आपको वर्मी कंपोस्ट दिखाएंगे भी। आ, तो वर्मी कंपोस्ट का भी उपयोग करते हैं, जिससे वर्मी कंपोस्ट के उपयोग करने से इनकी जो है फसल की जो उत्पादन है वो अधिक होती है। और ये सब्जी की ही नहीं बल्कि अन्य फसलें भी उगाते हैं। गेहूं है, धान है, गन्ना, गन्ना के भी किसान हैं। तो किस हिसाब से खेती करते हैं, आइए हम जानते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप सबसे पहले अपना नाम परिचय बता दीजिए।
बाबूराम मौर्य, गांव गांव उमरापुर, मौजा उदौत नगर, तरबगंज थाना, गोंडा के रहने वाले हम लोग हैं, निवासी।
गांव का क्या नाम? जी, ये आलू लगभग लगाए कितने दिन हो गया?
ये कार्तिक में लगा, कार्तिक
हाँ, लगभग कितना दिन हुआ?
अरे नवंबर जान लें जाए।
नवंबर, लगभग नवंबर में लगा था। इस समय आलू जो है आ, इसके जो कंद हैं वो पड़ने लगे हैं। अभी अगले महीने में इसकी जो है खुदाई हो जाएगी। तो आलू के साथ साथ और भी इसमें क्या करते हैं?
इस इसमें लौकी भी लगाएंगे, उड़द भी लगाएंगे, ये सब चीज़ लगाएंगे और सब्जी प्याज भी लगाएंगे और तरोई लौकी भी लगाएंगे।
अच्छा। अच्छा। जी जी। हाँ हाँ।
अरे करेला, ये हाँ कर करेला भिंडी ये सब भी लगाते हैं।
अच्छा, करेला भी, करेला भी लगाते हैं। अच्छा, अभी मैं उधर से आ रहा था, वो पीछे वर्मी कंपोस्ट बन रहा है क्या?
हाँ हाँ।
उसको डालने से आपको क्या क्या फ़ायदा दिखाई देता है?
उससे फ़ायदा ये दिखाता है, जहाँ बीस किलो बीघा आपको डी ए पी डालना है, वहाँ अगर आप पाँच किलो डाल रहे हो तो फिर ही काम करेगा, उसमें कोई बीमारियाँ नहीं हैं कंपोस्ट में, क्योंकि ये जितनी बीमारी हैं ये सब खाद ही और दवा से ही है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म हम्म। दवा से, सही चीज़ है, सही चीज़।
हाँ, लेकिन इसमें आपका लागत कम लगेगा, माल की पैदावार ज़्यादा होती है, इसमें रोक दोक भी नहीं है, कोई बीमारी भी नहीं है और सामान नंबर एक का भी निकलेगा।
हाँ हाँ। ज़्यादा होगी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। मतलब जो माल निकलता है वो चमकदार होता है।
हाँ, चमकदार होगा, उसमें कोई खाद नहीं लगी रहेगी कि मतलब वो छीलते धोते समय में मतलब भोजन में भी चला जाए, एकदम शुद्ध सफा आपको मिलेगा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। शुद्ध रहता है। हाँ हाँ।
लाइटदार सामान भी रहेगा।
हम्म हम्म।
देखो जिसके पास पैसा है वो सामान नंबर एक ढूंढता है, क्योंकि वो कबाड़ सामान आजकल वो ज़माना चला गया कि ख़रीदने वाला।
हाँ हाँ सही बात सही बात। नहीं नहीं नहीं। हम्म हम्म।
अब वो जिसके पास पैसा है, हज़ारों दुकान, सैकड़ों दुकान है, जहाँ सामान अच्छा मिलेगा वो सामान वहीं लेगा।
हम्म हम्म हम्म। वही लेगा। किसान भाइयों, देखा आपने वर्मी कंपोस्ट का कितना बढ़िया फ़ायदा बताए। एक बीघा यानी बीस डिसमिल। बीस डिसमिल में यदि आप बीस किलो डीएपी डालते हैं तो अगर आप उसी के साथ वर्मी कंपोस्ट का उपयोग करते हैं तो मात्र पाँच किलो डीएपी में आपका वो डीएपी बीस किलो के बराबर काम करेगा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, एक किसान जो इसका उपयोग कर चुके हैं वो बता रहे हैं। और ये बता रहे हैं कि जहाँ आप वर्मी कंपोस्ट का उपयोग करते हैं वहाँ चाहे आलू हो, गोभी हो या मूली हो, कोई भी धान हो, गेहूँ, कुछ भी आप लगाते हैं तो उसमें उत्पादन भी बढ़ता है, कोई बीमारी ज़्यादातर नहीं आती है।
धान धान गेहूँ गन्ना
बीमारी आने का एक ही कारण है, देखिए हम लोग तो जानकारी थोड़ा बहुत इधर उधर से पढ़ के जानते भी हैं, ये किसान हैं, ये कहीं किताब की ज्ञान नहीं बता रहे हैं, ये खुद बता वो चीज़ बता रहे हैं जो देख चुके हैं। तो अगर हम जैविक की तरफ जाते हैं, धीरे धीरे वर्मी कंपोस्ट का उपयोग करते हैं, गोबर के खाद का उपयोग करते हैं, तो खेतों में हमारी बीमारी भी बहुत कम आएगी और हमारी जो खेत की उर्वरा शक्ति है वो बरकरार रहेगी, क्षीण नहीं होगी। हम केमिकल का उपयोग करते करते अपने भूमि को एकदम बर्बाद कर लेते हैं। तो वर्मी कंपोस्ट का बहुत सारे फ़ायदे हैं, जितना फ़ायदा गिनाया जाए उतना ही कम है। तो वर्मी कंपोस्ट का आपको जानकारी लगभग कहाँ से मिली थी?
ये गोदाम से मिला है, सरकार सरकारी गोदाम।
अच्छा, सरकारी गोदाम से। हाँ हाँ, जो ब्लॉक स्तर का होता है।
हाँ उसमें छः हज़ार मुझे मिला था।
अच्छा, छः हज़ार अनुदान। तो किसान भाइयों, यदि आप भी बर्मी वर्मी कंपोस्ट बनाना चाहते हैं और आपके पास लागत नहीं है या जानकारी नहीं है, तो आप अपने नज़दीकी ब्लॉक स्तर पे जो सरकारी कृषि विभाग का एक अधिकारी बैठते हैं, ऑफिस होती है, आप वहाँ पे जाइए और उनसे बताइए कि हम वर्मी कंपोस्ट बनाना चाहते हैं, तो वहाँ से आपको अनुदान भी मिलेगा।
हाँ।
अब इन्हें छः हज़ार का अनुदान मिला था। और ये केचुआ कहाँ से प्राप्त हुआ था आपको?
उन्हें वहीं से मिला है, वो सरकारी लोग
अच्छा, कि देखिए अनुदान के बाद, अनुदान तो आपको मिलता है सिर्फ आप गड्ढा बनवाने के लिए, और केचुआ भी आपको उन्हीं के तरफ से मिलेगा, सरकार के द्वारा आपको केचुआ भी उपलब्ध कराया जाएगा।
एक हज़ार रुपया उसमें नेट लगेगा, मतलब खर्चा, उसमें केचुआ भी रहेगा।
अच्छा।
एक हज़ार रुपया नगद मिलता है, मतलब लगेगा, जिसमें आपको केचुआ भी मिलेगा और पूरी मतलब देख रेख के लिए वो सारी बातों आपको बताएँगे और आके यहाँ मतलब उसको सब फिट करवाएँगे।
हम्म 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 हम्म।
फिट करवाने के बाद आपकी ज़िम्मेदारी है।
अच्छा, वो पूरा यहाँ व्यवस्था बना के जाते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी जानकारी आपने दी। और इसमें हम देख रहे हैं लौकी भी लगी हुई है, तो इधर दिखाना भैया, ये लौकी जो अभी आलू आलू के साथ साथ लौकी भी लगा दी गई है। तो आइए हम जानते हैं कि लौकी का क्या प्रोसेस है और क्या व्यवस्था रहेगी। इधर थोड़ा सा आ जाइए।
व्यवस्था यही है कि इसमें जैसे निकाल लिए आलू को और निकाल लेने के बाद में इसमें फिर खाद दवा लगा देंगे, पानी लगा देंगे और माल निकलना शुरुआत हो जाएगा।
ये हाँ हम्म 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 हम्म। अच्छा।
मतलब साठ सत्तर किलो, अस्सी किलो कुंटल खान प्रतिदिन माल निकलेगा।
प्रतिदिन।
हाँ प्रतिदिन।
अच्छा।
ये नहीं कि तीसरे चौथे दिन, प्रतिदिन निकलेगा माल।
हाँ हाँ। अच्छा लगभग ये जगह कितनी होगी? बीस डिसमिल?
हाँ ऐसे ही हो।
बीस बाईस नहीं नहीं ये लौकी जिस जिसमें लौकी लगा है ये बीस डिसमिल होगा।
हाँ। हाँ ये हाँ ये पंद्रह बीस सौ मतलब पंद्रह बीस सौ एक बीघा से कम।
पन, हाँ हाँ लगभग पंद्रह बीस डिसमिल है। तो इसमें बता रहे हैं कि कितना कुंटल प्रतिदिन निकलता है लौकी?
अरे साठ सत्तर किलो कुंटल खान भी निकल जाता है माल।
लगभग साठ सत्तर से लेके एक कुंटल जब ये लौकी निकलनी शुरू होती है तो प्रतिदिन जो है अस्सी किलो नब्बे किलो एक कुंटल प्रतिदिन लौकी निकलती है। तो किसान भाइयों यहाँ से आ हम चलते हैं जो है वर्मी कंपोस्ट जो इनका बना हुआ है या बनाते हैं वो भी देखेंगे। तो किसान भाइयों ये है इनका वर्मी कंपोस्ट का एक छोटा सा शेड जो सिर्फ अपने लिए ही बनाते हैं, अपने ही खेत में उपयोग करते हैं। इसमें छोटा सा टैंक बना है। जितना अनुदान सरकार के द्वारा दिया जाता है मुझे लग रहा है कि उतने में काफ़ी है, आप तैयार कर ले जाएंगे। और यदि आपके पास लगभग एक एकड़ दो एकड़ खेती है तो इतने से आप जो है डालते रहेंगे।
एक टंकी में एक एकड़ होता है।
एक टंकी में एक एकड़ के लिए पर्याप्त है।
एक एकड़ होता है। हाँ वो निकाला है।
अच्छा इधर दिखाना भैया थोड़ा सा, ये निकला हुआ है
चाय पत्ती जैसे है।
और ये बढ़िया देखिए ये एक नंबर का वर्मी कंपोस्ट तैयार है। आप इसका उपयोग अवश्य करें। मेरा वीडियो बनाने का एक यही मकसद था कि आप धीरे-धीरे जो है जैविक के तरफ आएँ और अपने मिट्टी की जो है उर्वरा शक्ति को बचाएं। किसान भाइयों सादर नमस्कार।